नमस्कार, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं AjayBrahmatmaj। आज मैं आपको 5 नवंबर को रिलीज हो रही सूर्यवंशी के बारे में कुछ बातें बताऊंगा। आप लोग जानते होंगे कि यह जो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में एक कॉप यूनिवर्स का इजाद रोहित शेट्टी ने किया है, उसी की यह चौथी फिल्म है। पहली फिल्म सिंघम आई थी 2011 में, उसके बाद 2014 में सिंघम रिटर्न्स आई थी। इन दोनों फिल्मों के बाद ये कॉप स्टोरी, पुलिस की कहानी एक मेन थीम बनकर हिंदी फिल्म में चल रही है। रोहित शेट्टी ने एक अलग जॉनर के तहत ये कहानियाँ कही हैं और इसके दर्शक बने हुए हैं जो लगातार ऐसी फिल्में देखना चाहते हैं। और इसी का नतीजा है कि पहली फिल्म सिंघम जितनी बड़ी हिट रही थी, उससे डबल हिट हुई थी सिंघम रिटर्न्स। वास्तव में यह एक तमिल फिल्म की रीमेक थी, लेकिन उसमें जो तब्दीलियां की थी रोहित शेट्टी ने और जो कॉमेडी का एलिमेंट डाला था, उससे यह कहानी ज़्यादा रोचक हो गई थी और हिंदी दर्शकों को बहुत पसंद आई थी। इन दोनों फिल्मों के बाद रोहित शेट्टी ने 2018 में जब सिम्बा बनाई तो सिम्बा में उन्होंने रणवीर सिंह को लिया और कैरेक्टर का नाम भी बदल दिया। पहले जब अजय देवगन थे तब इस कैरेक्टर का नाम था बाजीराव सिंघम और सिम्बा में इसका नाम हो गया संग्राम भालेराव। अब इन तीनों फिल्मों की कामयाबी, तीनों फिल्मों मतलब तीसरी फिल्म सिम्बा की कामयाबी, सिम्बा ने तो 400 करोड़ से अधिक का कारोबार किया था। तो आप देखें कि पहली फिल्म सिंघम मूल फिल्म थी, सिंघम रिटर्न्स उसका विस्तार थी, सिम्बा को मैं कारोबार कहूंगा। अब ये देखना है कि सूर्यवंशी का परिणाम क्या होता है। सूर्यवंशी में अक्षय कुमार हैं और यहां मुख्य किरदार का नाम वीर सूर्यवंशी है। हालांकि फिल्म के जो ट्रेलर और प्रोमोज आ रहे हैं उसमें हम कुछ गाने में देखें कि तीनों दिखाई पड़े, अजय देवगन, रणवीर सिंह और अक्षय कुमार। फिल्म में इनकी एंट्री कैसे हो, क्या होती है, इनकी प्लेसिंग कैसे होती है, यह तो आने के बाद पता चलेगा। और हाँ, सूर्यवंशी से उम्मीद की जा रही है कि जो CineMahaul बंद थे, महामारी की वजह से थिएटर बंद थे, उसके बाद थिएटर बीच बीच में एक आध बार खुले भी, लेकिन ऐसी कोई फिल्म नहीं आई जहां दर्शक आकर्षित होकर थिएटर में पहुंचे। बहुत कम संख्या में दर्शक आए, जबकि दक्षिण में ऐसी स्थिति नहीं है। दक्षिण के स्टार्स, उनकी फिल्में दर्शकों को खींच रहे हैं सिनेमाघर। हिंदी फिल्मों की स्थिति बदतर बनी हुई है क्योंकि इतनी बड़ी फिल्म, बड़े स्टार की फिल्म थिएटर में नहीं आई थी। सूर्यवंशी आ रही है, उससे उम्मीद की जा रही है कि दर्शक आएंगे। फिल्म कैसी होगी इसके बारे में बात करना अभी मुमकिन नहीं है, क्योंकि फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा कि रोहित शेट्टी ने अक्षय कुमार को लेकर इस कॉप स्टोरी में क्या किया है, उनके Cop Universe में या कौन सा नया ग्रह निकल कर आया है, यह फिल्म देखने के बाद मालूम होगा। फिलहाल यही उम्मीद की जा रही है कि इस फिल्म से दर्शक अगर थिएटर आएंगे तो थिएटर के दिन लौटेंगे, थिएटर रोशन होंगे फिर से और वह पुराने दिन की शुरुआत होगी। लेकिन देखें क्या होता है और आप हम इस बात की तैयारी करें 5 नवंबर को कि सूर्यवंशी हम देखें और फिर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करें और अपनी राय आप ज़रूर शेयर करें मुझसे। आप देख रहे हैं CineMahaul और यूं ही इसकी सदस्यता बढ़ाते जाएं, दोस्तों को बताएं, परिचितों को बताएं, घर वालों को बताएं और अपनी संख्या बढ़ाते रहें। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।